Alright guys, so आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को exercise देने वाला हूँ Guys, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी ये C language tutorial की playlist को access नहीं किया है तो मैं यही कहूँगा कि आप लोग C programming की इस playlist को जरूर से access कर लें उससे होगा क्या कि आप लोगों के पास सारे के सारे videos step by step रहेंगे और मैं चाहता हूँ कि सारे लोग step by step देखें सारी चीजों को सारे concepts को आराम से रास्प करें doubts पूछे, comment में interact करें ये course मैंने इसलिए आप लोगों के लिए यहाँ पर available कराया है अब आ जाते हैं यहाँ पर हमारे tutorial number 36 में जिसमें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ एक exercise आप लोगो question describe करने वाला हूँ कि क्या आप लोगों को करना है तो मैं आपर लिखूँगा tutorial और उसके बाद मैं आपर लिखूँगा आपर 6.c और यहाँ पर एक file बना लिए मैंने तो यहाँ पर यह फाइल बनाने के बाद मैं आपर अपना snippet लिखूँगा main2 और यहाँ पर मैं आ चुका हूँ कुछ मैंने आपर अपना program auto complete कर लिया user snippets की मदद से मैं यहाँ यहाँ पर क्या करूँगा एक function का इसमाल करूँगा और वह function क्या करेगा वह function कुछ return नहीं करेगा वह सिर्फ यहाँ पर क्या लेगा वह क्या करेगा reverse कर देगा एक array का तो मैं उसका नाम array रखूँगा ठीक है और वह क्या करेगा एक इंट स्टार एक array लेगा अब वह आप किस तरह कर सकते हैं आपको किस तरह accept करना मैं आप नहीं बता दूगा मैं आपर arg1 करके लिखूँगा सिर्फ कि वह exercise है आपकी और मैं आपर arg1 लिखूँगा arg1 लिखने के बाद मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर अगर मैं एक array बनाता हूँ तो यहाँ पर आप लोगों को यहाँ तो एक array बनाना है int array is equal to एक one dimensional array आप लोग को बनाना है तो इस वालूमने यह बना है ठीक है और उस लिपास semicolon लगाने के बाद आप लोगों क्या करना है आप लोगों को reversal से पहले और reversal के बाद इस array को print करना है बहुत ही simple सी exercise है मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा इंसान होगा जिसने वीडियो देखे होंगे और वो इस exercise को ना कर पाए ना मुम्किन है क्योंकि मैंने आपर सब कुछ step by step समझा रखा है और आप लोगों ने अगर सारे के सारे वीडियो साही से देखे हैं तो आप लोग अराम से इसको कर पाएंगे याँ पर बस एक छोटी सी trick है इसमें जो कि मैं discuss करूँगा बाद में आप लोगो simply करना क्या है कैसे उल्टा करेंगे सारे को आपको reverse कैसे करेंगे आप आप क्या करेंगे 1 को 67 को अदला ब बदली कर देंगे फिर 3 और 5 को अदला बदली कर देंगे लेकिन आप लोग जब यहां तक आजाएंगे 4 तक यहां तक आप लोग को अदला बदली करनी है उसके corresponding पीछे से जो element है उससे तो या पर आप इस चीज़ को किस तरह करते हैं मैं देखना हूँ कि कितने लोग इसक solution बना रहा हूँ मैं इस वीडियो का भी solution बना कर डाल दूँगा तो मैं चाहता हूँ कि आप सभी के सब नीचे चालेंगे करें इस वीडियो को like भी कर दें और मुझे बताएंगे किस तरह मैं इस course को improve कर सकता हूँ मुझे अभी तक feedback नहीं मिला है तो अगर आप लोग hashtag रहा हूँ उसी के साथ साथ यहाँ पर आप और feedback मुझे दें ताकि मैं इस course को और improve कर सकूँ इस वीडियो को like करना मत बूलना अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही thank you so much guys for watching this video मिलते हैं इस exercise के solution वीडियो में and I will see you next time झाल